Hey guys, what's up? So, Chemical Kinetics के part number 9 में आपका स्वागत है तो basically आज अपन डील करेंगे निमारिकल किसके उपर बेस्ट? Rate of reaction and types of rate of reaction जो अभी तक अपन ने पढ़ा है उसके उपर बेस्ट आज अपन सौल करेंगे निमारिकल तो first निमारिकल आपके screen के उपर ये रहा तो अपने को दे रखा है question जिसके अंदर अपने को दे रखी है instantaneous rate of reaction अब ये मुझे कैसे मालूम पढ़ा? मुझे पता है for small change अपन data नहीं लिखते हैं, अपन d लिखते हैं इससे मुझे मालूम पढ़ गया कि अपने को कोई reaction की क्या दे रखी है? यहाँ पे instantaneous rate of reaction अब ये बोल रहा है आपको what is correct about this? इस rate of reaction के बारे में कौन-कौनसी statements correct है और कौन-कौनसी statements incorrect है अभी देखते हैं अपन तो first statement बोल रहा है अपने को reaction is 2C plus 4B gives 3D plus 5 है अभी चेक करते हैं अपन तो आपने को पता है कि यहाँ पे जो अपने को दे रखिये instantaneous rate of reaction उसके लिए अगर मैं लिखता हो reaction तो पहले अपने को ये predict करना पड़ेगा कि इस पूरी instantaneous rate of reaction के अंदर कौन reactant है और कौन product है तो अपने को पता है कि जिसके अंदर क्या लगता है minus sign वो क्या होता reactant क्योंकि time के साथ-साथ reactant ही concentration कम हो रही है इसी कारण उस negative sign को हटाने के लिए अपनने एक और negative sign लगाया आगे जिससे क्या होजाए rate positive होजाए यह अपन पहले पड़ चुके है तो इसी कारण आपको बागान है आपको हर एक video simultaneously देखनी है जिससे कि आपको हर video के अंदर जो concept पताएगा है वो सारे clear हो जाए अपने बात करते हैं जिसके ने plus आया that is for product minus for reactant and this is for product simple तो इससे मैं यह क्या बोल सकता हूँ यहाँ पे कि अपने को यह पता है कि यहाँ पे यह reactant है मतलब C reactant है और D reactant है और क्या होगे stoichiometric coefficient of reactant and product simple अपन अब बात करते हैं इस पूरी instantaneous rate of reaction के लिए अपने पास main reaction क्या होगी let us see तो reactant कौन है C और D और reactant C का stoichiometric coefficient का है 2 इसी कारण क्या लिख सकते है अपन 2C plus reactant दूसरा कौन सा है D जिसका stoichiometric coefficient का है 3 that is 3D gives us product product B का stoichiometric coefficient का है 4 इसी कारण 4B plus reactant नहीं product जो अपने पास है A उसका stoichiometric coefficient का है 5 तो यहाप पे क्या होगा 5A तो reaction होगी अपने पास क्या 2C plus 3D gives us 4B plus 5A जिसके अंदर अपने पास C और D के reactant and B और A के product और जो नीजी दे रखा अपने को यह क्या है stoichiometric coefficient of reactant and product respectively अपने बात करते है क्या यही है यह rate of reaction नहीं क्या यही है यह reaction देखते हैं अभी अपन 2C 2C good 4B no it is 3D that's why यह जो statement दे रखे अपने को यह क्या है रॉंग है अब चैक करते है next statement next statement क्या बोलते है अपने को reaction is 2C plus 3D 2C plus 3D gives us 4B plus 5A yes this is correct statement अब अब बात करते है statement number 3 की तो third statement क्या अपने पास तो statement क्या अपनी rate of reaction that is ROR is 1 by 4th of rate of disappearance मतलब ROD of B अच्छा तो आपको एक बात ध्यान लखनी है कि एक reaction के अंदर एक reaction के अंदर disappear क्या होता है reactant और appear क्या होता है product बट ये बोल क्या रहा है rate of disappearance of A rate of disappearance of A what भाई आपको ये देखना है कि rate of disappearance किसके लिए होता है reactant के लिए बट ये बोल क्या रहा है product के लिए बोल रहा है rate of disappearance इसी कारण यह statement क्या होगी रोंग हो गई इसके अगर ROD इसने यहापे गल्द लिख दिया अगर ROA लिखा होता है इसने तो अगर आगे चेक करते हैं इसने यही गल्द कर दिया इसी कारण यह statement क्या होगी रोंग क्या समझ मैं आपको अगली statement अपने पास rate of reaction is 1 by 3 of rate of disappearance of d पहले ही चेक करते हैं कि यहाँ यहाँ पर rate of disappearance of d सही यूज कर रहा है हाँ क्योंकि यहाँ पर rate of disappearance किसके लिए यूज होता है रेक्टन के लिए इसने यह जो statement लिखा है ROD of d इसने यहाँ पर सही यूज कर रहा है अब चेक करते हैं आगे यह क्या बोल रहा है rate of reaction is 1 by 3 rate of reaction is 1 by 3 किसके लिए of rate of disappearance of d तो मैं क्या बोल सकता हूँ आगे कि यहाँ पर rate of reaction is equals to क्या है अपने इसको अलग लिख लिया minus 1 by 3 d concentration of d upon dt तो मैं क्या बोल सकता कि अपने पास जो rate of reaction है यह क्या है 1 by 3 of rate of disappearance of d तो यह बिलकुल साई statement है आप देख के पता सकते हो इसको क्योंकि अपने हो पता है कि minus d concentration of capital D upon dt यह क्या होता है rate of disappearance किसके लिए d के लिए तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि rate of reaction क्या है 1 by 3 है किसके लिए of rate of disappearance of d तो यह statement क्या है बिलकुल साही है आप यही से देख के पता सकते हैं इसको अगर आपको और समझना है elaborate करके तो आप इसको अलग भी लिख सकते हो पर आपको यह से समझ में आ गया हो क्या समझ में आया कि rate of reaction क्या है 1 by 3 है किसके rate of disappearance of dk तो rate of reaction 1 by 3 है rate of disappearance of dk एकदम साही statement है तो अपने इसको टिक कर दिया now coming on to the next statement तो अगली statement अपने पास rate of reaction is 1 by 5 of ROA मतलब rate of appearance of dk तो सबसे पहले अपने को यह चेक करना है कि इसने ROA मतलब rate of appearance क्या सही उजज उज़ करा है A के लिए मुझे पता है कि एक reaction के अंदर appear क्या होता है product तो इसने क्या ROA, A के लिए से यूज करें बिल्कुल, इसने सही बोला है, कि यहां पे अपने पास A के लिए अपन ROA ही यूज करेंगे, क्योंकि यह प्रड़क्ट है और product क्या होता है एक reaction के अंदर appear होता है इसे करण उसकी क्या निकालता है अपन rate of appearance तो इतना सही है अब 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 चरक करते हैं पूरी statement ये क्या बोल रहा है rate of reaction is 1 by 5 rate of reaction is 1 by 5 of rate of appearance of ए ये ऐसा बोल रहा है तो ये क्या इससे match कर रहा है अपने को ये देखना है तो ROR मतलब rate of reaction is 1 by 5 of rate of appearance of A तो ये बिल्कुल match कर रहा है तो मैं क्या बोल सकता हूँ अपने पास easily कि rate of reaction जो है वो क्या है 1 by 5 किसके rate of appearance of A के आपको basically इस statement को इस पूरी rate of reaction से match करना है अगर वो match होता है then this statement is true और अगर match नहीं होता है तो वो statement क्या होगी false तो अपन बात करते हैं अब next statement ही तो अगली statement क्या अपनी अगली statement अपनी rate of appearance of A is 5 by 3 of rate of disappearance of D तो सबसे पहले अपन ही देखते हैं कि इसने ROA A के लिए और ROD D के लिए सही उस कर रहा है क्या एक reaction के अंदर appear कौन होता है product तो यहाँ पर product के लिए इसने ROA use कर रहा है अपन हम बात करते है ROD of D मतलब क्या इसने D के लिए disappear सही उस कर रहा है मतलब क्या D reactant है exactly तो इसने ROD मतलब rate of disappearance of D भी क्या उस कर रहा है सही उस कर रहा है अपन हम बात करते है इस पुरी statement की क्या यह सही बोल रहा है यह क्या बोल रहा है कि rate of appearance of A जो कि क्या अपने पास 1 by 5 अपने पास rate of appearance of A क्या है सिरफ और सिरफ क्या ये और यह क्या बोल रहा है कि rate of appearance of A is 5 by 3 of rate of disappearance of D अपन देखते हैं आप में यहाँ पे कि rate of disappearance of D के आपने पास rate of disappearance of D के आपने पास that is simply minus D concentration of D upon DT और agreement लगा दिया है आपे क्या 1 by 3 तो यह क्या होगी rate of reaction तो अपन बात करते हैं इस statement की तो यह क्या बोल रहा है कि अपने पास जो rate of appearance of A है क्या वो 5 by 3 of rate of disappearance of D के एकवल है exactly यह क्योंकि जब मैं इस 5 को लगा यहाँ पे तो यह क्या बन गा 5 by 3 और मुझे पता है कि यह इतना क्या है अपने पास यह इतना सिरफ और सिरफ क्या है rate of disappearance of D है और यह इतना क्या है यह क्या है rate of appearance of A है तो अगर मैंने इस rate of reaction को यहाँ पे लिखके इनको simultaneously arrange करा numerical value को तो यहाँ पे अपने पास क्या निकल गया आगया कि rate of appearance of A यह क्या है 5 by 3 of rate of disappearance of D क्या आपको समझ में यहाँ तक अब मैं क्या हो सकता हूं कि यह statement अपने प्रू कर लिए इसलिए यह statement में भी क्या है this is also true तो क्या आपको यह basic question with all six parts समझ में आया है नहीं of course आया होगा क्योंकि अपने इसके अंदर पूरे efforts लागे समझा है एकदम detail के अंदर अपने हम बात करते हैं next question की जो कि आपकी screen के उपर यह रहा तो question अपना what is A is to B is to C for this reaction और अपने को दे का रखा है अपने को दे रखी है instantaneous rate of reaction वो मुझे कैसे बालू पढ़ा क्योंकि यहाँ पे उसने delta ना use करके d use करा है इसे करण में बोल सकता हूँ कि वो average rate नहीं है यह instantaneous rate है इतना समझ मैं आपको तो यहाँ भी क्या बोल सकता हूँ मैं यह आपको जो दे रखी है rate of reaction यह कहा है instantaneous rate of reaction अपने बात करते हैं आगे यह क्या बोल रहा है अपने को यह बोल रहा है कि आपको simply stoichiometric coefficients का ratio निकालना है मतलब आपको निकालना क्या है आपको निकालना है A is to B is to C क्या होगा और मुझे पता है कि यह मैं किससे निकाल सकता हूँ simply इस rate of reaction से चलो देखते हैं अपन कैसे निकालना है अपने इसको तो सबसे पहले अपन यह देखते हैं कि अपने पास small A, small B और small C क्या होगा इस rate of reaction से तो मुझे पता है कि यहां पर कुछ यूज नहीं कर रखा इसने, तो यहां पर क्या होगा 1 upon 1 तो अपने पास small A की value क्या आगी 1 अपने हम बात करते हैं आगे कि अपने पास B किता होगा अपने को नहीं पता C किता होगा अपने को नहीं पता मतलब small C और small B किता होगा अपने को नहीं पता अपने हम बात करते हैं इसको कैसे deal करें अपन इसके लिए सबसे पहले अपने को क्या करना पड़ेगा इस reaction की फिर से का लिखने पड़ेगी अपने को rate of reaction कौन सी instantaneous तो चलो लिखते हैं अब मुझे पता है कि minus for reactant 1 upon A D concentration of A upon DT is equals to 1 upon B किसके अंदर? minus के अंदर D concentration of B upon DT minus को लिखाया अपने अच्छा अब आपने बात करते हैं किसके लिए for C C के लिए क्या होगया? 1 upon C plus के अंदर D concentration of capital C upon DT तो अपने पास यहाँ पे यह का लिख दिया अपने instantaneous rate of reaction इतना समझ मैं आपको मैंने करा क्या? basically मैंने इस reaction का क्या लिख दिया? instantaneous rate of reaction लिख दिया जो कि एकदम easily आप लिख सकते हूँ अपने बात करते आगे कि इस instantaneous rate of reaction से आप कैसे प्लिट कर सकते हैं stoichiometric coefficient को तो मुझे पता है यहाँ पे क्या? कि अपने पास small area value किते हागी? 1 यह समझ मैं है अब आपन किसके value करकर करकर करें calculate करेंगे B की और C की तो अपने पास यहाँ से B और C की value क्या आगी? चलो देखते हैं अपन अब मुझे पता है कि 1 upon B किसके equal है? 2 के equal है? तो मैंने simply सुखा कर दिया 2 के equal है कर दिया और 1 upon C किसके equal है? 1.5 मतलब 3 by 2 के equal है simple तो अब यहाँ से B की value कैसे निकाला है अपन? तो B equals 2 के आगया अपने पास इसको यहाँ ले गया तो B equals to क्या आगया? 1 by 2 C equals to क्या आगया अपने पास? C को मैं यहाँ ले गया तो C equals to क्या आगया अपने पास? C is equals to 2 by 3 और A की value थी अपने पास क्या? A is equals to 1 तो अपने पास यहाँ से A, B और C की value निकल क्या आगी तो अब अपन बात करते हैं A is to B is to C का ratio क्या है आगा A की value क्या है 1 is to B की value 1 by 2 is to C की value 2 by 3 तो क्या आप ratio ऐसे निकालोगे fraction के अंदर नहीं कब तक में निकालते हैं अपन ratio fraction के अंदर जब दक ये values एक simple value के अंदर convert नहीं हो सकती तो अपने क्या देखते हैं अपर अगर मैं इस पूरी ratios को multiply करता हूँ 6 से तो क्या होता है 6 is to 6 by 2 is to 6 into 2 by 3 तो 3 to 6 2 3 to 6 तो ये क्या हो गया 6 is to 3 is to 4 क्या आपने पास A is to B is to C का ratio तो अपने क्या बोल सकते है finally कि अपने पास A is to B is to C जो अपने को question में पूचा था वो क्या है अपने पास के लिए that is simply 6 is to 3 is to 4 क्या आपको ये समझ माया तो आज के लिए बस इतना ही अपने समझे दो basic numerical जो की frame थे किस के उपर rate of reaction के उपर एक question frame था basic जो की किस के उपर था based instantaneous rate of reaction के उपर और जो second numerical था वो किस के उपर based था instantaneous rate of reaction के उपर तो अगर आपको ये दोने numerical समझ माया है then don't forget to like this video and finally see you off thanks for watching पादे क्या है किस्ट किस्तुम है ऑदब हाई धुपने ये ऑदे पुपने भी आपको आपको